हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Astrology Tips Hindi में। 21 मार्च 2023 भौमवती अमावस्या विशेष महासंयोग, इस जगह जला दे बस एक दिया, पूरे साल जमकर आएगा पैसा ही पैसा। दोस्तों, हिंदू धर्म में अमावस्या तिथि का विशेष महत्व होता है। अमावस्या तिथि के स्वामी पितृदेव होते हैं, इसलिए मान्यता है कि अमावस्या के दिन स्नान और दान करने से पूर्वजों को शांति मिलती है और वह परिवार को सुख समृद्धि का आशीर्वाद देते हैं। चैत्र अमावस्या को भूतणी अमावस्या और भौमवती अमावस्या के नाम से जाना जाता है। चैत्र मास में आने वाली यह अमावस्या साल की आखिरी अमावस्या है। इस बार हिंदू नववर्ष का आरंभ 22 मार्च से हो रहा है, क्योंकि उस दिन चैत्र शुक्ल प्रतिपदा तिथि है। पंचांग के अनुसार साल का आरंभ चैत्र शुक्ल प्रतिपदा तिथि से होता है और साल का अंत चैत्र कृष्ण अमावस्या के दिन। बता दें कि चैत्र अमावस्या इस बार 21 मार्च 2023 मंगलवार को है। भौमवती अमावस्या के दिन हनुमान जी की विशेष पूजा अर्चना की जाती है, क्योंकि इस तिथि पर बजरंगबली की आराधना करने से बुरी शक्तियों का नाश होता है और घर में सुख शांति और समृद्धि आती है। आज इस वीडियो में हम आपको साल 2023 चैत्र मास में पड़ने वाली चैत्र अमावस्या तिथि, महत्व, पूजा विधि और कुछ महा उपायों के बारे में बताएंगे। दोस्तों, इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल Astrology Tips Hindi में सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें, जिससे आपको हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। साथ ही बेल आइकन को भी जरूर क्लिक करें। तो चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानते हैं चैत्र अमावस्या के महत्व के बारे में। हिंदू धर्म में चैत्र माह को काफी पुण्य फलदायी बताया गया है। इस माह में पड़ने वाली अमावस्या पर किए गए व्रत और दान के प्रभाव से हर तरह के पाप नष्ट होते हैं। अमावस्या तिथि के स्वामी पितृदेव होते हैं और यह दिन पितृदेव को समर्पित होता है। चैत्र अमावस्या पर पितरों की शांति के लिए उपवास रखने से न केवल पितृगण बल्कि ब्रह्मा, इंद्र, सूर्य, अग्नि, वायु, ऋषि आदि भी तृप्त होकर प्रसन्न होते हैं। इस दिन दान आदि का भी काफी विशेष महत्व होता है। मान्यता है कि अमावस्या के दिन गरीबों को भोजन कराने से यह सीधा पितरों तक पहुंचता है। साथ ही ऐसा करने से पितृदोष से मुक्ति मिलती है। इसके अलावा अमावस्या के दिन गंगा स्नान कर पूजा आदि करने से जातक को अमोघ फल की प्राप्ति होती है। चैत्र अमावस्या व्रत की तिथि एवं शुभ मुहूर्त। 2023 में चैत्र अमावस्या का व्रत 21 मार्च दिन मंगलवार के दिन है। अमावस्या तिथि शुरू होगी 20 मार्च को रात एक बजकर सत्तालीस मिनट पर। अमावस्या तिथि समाप्त होगी 21 मार्च को रात दस बजकर तिरपन मिनट पर। चैत्र अमावस्या 2023 पर बन रहे हैं ये शुभ योग। दोस्तों, इस बार चैत्र अमावस्या तिथि पर शुभ और स्वार्थ सिद्धि योग का संयोग बन रहा है। माना जाता है कि शुभ योग में दान और पितरों के निर्मित कार्य बिना किसी बाधा के पूरे होते हैं। वहीं स्वार्थ सिद्धि योग में किए गए प्रत्येक कार्य सफल होते हैं। शुभ योग 20 मार्च को शाम चार बजकर इक्कीस मिनट से शुरू होगा और 21 मार्च को सुबह बारह बजकर बयालीस मिनट पर समाप्त होगा। स्वार्थ सिद्धि योग 21 मार्च को शाम पाँच बजकर छब्बीस मिनट पर शुरू होगा और 22 मार्च सुबह छह बजकर तेईस मिनट तक रहेगा।
बात करते हैं चैत्र अमावस्या की पूजा विधि के बारे में। अमावस्या के दिन सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर किसी पवित्र नदी में स्नान करें। यदि पवित्र नदी में स्नान करना आपके लिए संभव ना हो तो पानी में गंगा जल मिलाकर स्नान करें। चैत्र अमावस्या पर पितरों को तर्पण करने का विशेष महत्व है, इसलिए स्नान करने के बाद सूर्यदेव को जल अर्पण करें और लाल पुष्प और चंदन डालकर अर्घ्य दें। इसके बाद पितरों का तर्पण करें। अब पीपल के वृक्ष और तुलसी के पौधों को जल अर्पित करें। एक चौमुखी दीपक जलाकर खुशहाल जीवन की प्रार्थना करें। इस दिन पितरों के नाम से दान करने का भी काफी महत्व है। इस दिन जरूरतमंद लोगों को दान दक्षिणा देने से पितृदोष और काल सर्प दोष से मुक्ति मिलती है। चैत्र अमावस्या के दिन जरूर करें ये उपाय। चैत्र अमावस्या या भूतनी अमावस्या के दिन काली चींटियों को शक्कर मिला हुआ आटा खिलाएं। ऐसा करने से जातक के जीवन की परेशानियों का अंत होता है और व्यक्ति की मनोकामना जल्द ही पूरी होती है। चैत्र अमावस्या के दिन 108 बार ओम पितृभ्यो नमः मंत्र का जाप करना चाहिए, जो पितरों को शांति प्रदान करता है। यदि आपके घर में कोई व्यक्ति किसी बीमारी से पीड़ित है तो चैत्र अमावस्या के दिन गुड़ और आटा का दान करें। ऐसा करने से रोग दूर होते हैं। भौमवती अमावस्या के दिन मंगल स्तोत्र का पाठ अवश्य करें। काल सर्प दोष से मुक्ति पाने के लिए चैत्र अमावस्या के दिन चांदी से बने नाग नागिन की पूजा करें और फिर इसे सफेद फूलों के साथ जल में प्रवाहित करें। ऐसा करने से काल सर्प दोष से मुक्ति मिलती है। धन से संबंधित समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए और माँ लक्ष्मी जी की विशेष कृपा पाने के लिए चैत्र अमावस्या के दिन घर के ईशान कोण में एक घी का दीपक जरूर जलाएं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो ये वीडियो अपने दोस्तों से जरूर शेयर करें और अपने विचार हमसे कमेंट बॉक्स में शेयर करें। आगे के ऐसी ही लेटेस्ट वीडियो के लिए आज ही Astrology Tips Hindi में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।